पहली ते वड़ी खबर एह है कि तालिबान करकर जाके लोकांदी पाल कर रहे हैं। नहीं होएगा ना ही कोई बदला ले आ जावेगा। परवार्तों पुछगिश किती जावेगी ते सजा दिती जावेगी। क्योंकि हले कोई नियम नी बिना निजमा तो सारे जड़े तालिबान लड़ाके ने वो अपो अपनी सोच दे मताबिक काम ने जड़े हो कर रहे होंगे। इस दे विच कोई दोराई नहीं है कि लोकां ते जुलम भी हो रहा होवेगा। अफगानिस्तान दे वेच वस्दे सिखा दे हलात दी जानकारी थानू दे दे ये ता दिल्ली सिख गुर्दवारा मैनेजमेंट कमेटी दे परदान दे हवाले दे नाली ये जानकारी मिली है। के उना ने पार दे विच परदान मंत्री दाफ्तनू चिठी लिखी सी उत्हों दे सिखांदी सुरख्यत वापसी दे ले अपील किती सी ता पार अच्छरकार ने जड़ी ई वीजा परनाली दी शुरुआत किती है। अफगानिस्तान में जो हमारे परिवार तालिबान के कबजे के बाद फसे हुए हैं। उनको लेकर मैंने अभी परदान मंत्री कारयालया में भी बादचीत की। उन्होंने बताया कि जो परदान मंत्री जी ने ऑनलाइन स्कीम शुरू की थी वीजा के लिए इन सिचुएशन में उन सब की वीजे भी अक्सेप्ट कर लिए गए हैं। सदार गुर्णाम जी सिंग जो हमारे वहाँ पर प्रेजडेंड हैं। मैंने उनसे भी बात कि उन्होंने बताया कि हैं मिये के लोग उनसे संपर्क में हैं। और उन सब के वीजे अप्रूव हो चुके हैं। अब वो इंतजार कर रहे हैं कि वो जल्दी वहाँ से वैक्वेट किये जाएं। आज छे लोगों को वो अपने गुर्दवारे से एरपूर्ट ले जा रहे हैं। कुछ लोगों को वहाँ से आज निकाला भी जा रहा है। हमें उमीद है कि जल्दी ही हम अपने भाईयों को वहाँ से वैक्वेट करके भारत में लाज साकेंगे और सुरक्षित लाप आएंगे। मैं धन्यवाद करता हूं सरकार का बारत सरकार का और मेरे को पूरा यकीन है इन हरातों के अंदर जबकि बहुत मुश्किल ये एक समय है हमारे सारे परिवार यहां पर सुरक्षित पहुंचेंगे हम परमात्मा के चर्णों में अरदास करते हैं लगातर हम संपर्क में हैं हम मारे भाईयों के साथ भी और सरकार के साथ भी और मिया के साथ भी और जल्दी ही हमें पूरा यकीन है हम सब भाईयों को यहां लाने में काम्याब होंगे एसे दर में एक वीडियो वी सामने आया जिदे वेच अफगानिस्तान दे वेच काबुल एरपोर्ट राज्तानी काबुल दा एरपोर्ट जड़ा काफी पिछले दना दे वेच जड़ा सुर्खियां दे वेच आया क्योंकि उत्ते कटना आवा ही एहोजियाँ वापरियां ते होण नमी वीडियो दे विच सामने आया के काबुल एरपोर्ट दियां कंदा दे उत्ते चड़दे लोकां ते अमरीकी फॉजियां ने हंजू गैस दे गोले चड़े एप आनक मंजर काबुल एरपोर्ट दा दसयाजार है ते लोक वड़ी गेंटी विच कठे होए ते ते चड़न दी मदद मंग दियां देखे यां गैन्या पर कंदा दे उत्ते बैठे अमरीकी फॉजी उना देवाल एक नजर देख भी नहीं रहे सान मदद करनी ता दूर दी गाल होर नू गंबी रूपच जखमी कर देता है पत्रकार होन इस वक्त जर्मनी विच काम कर दे है ते तालेबान ओसे नू लबन लेकर ओकरी तलाशी ले रहे सी पत्रकाब दे दूसरे रिष्टिदार आखरी मौक्यों तो जान बचाके पर जन्विच काम रहे ते लगातार उत्थो दू जान दी कोशिश कर रहे ने DW दे निर्देशक पीटर लिंबर्ग ने कटना दी सक्त निखे दी कारदियान जर्मनी सरकार्तों कारवाई दी मंग कीती है क्योंकि जिड़ा DW मीडिया दारा है वो जर्मनी दाही ब्राडकास्टर है अगली खबर ए है के तालिबान ने दो पार्ती दूता वासान दे विच भी पान तोड कीती है ते कारावी अपने नाल लेगेने अंग्रेजी एक बार हिंदोस्तान टाइमस दे मुताबिक अफगानस्तान दे वेच तालिबान ने बोधवार नू कंद आराते हे रात वेच स्थेत बांध पहे पार्ती कॉंसल खाने दी तलाशी लई तालिबान ने ताले तोड के एना जड़े कॉंसल खाने दे वेच पारदे विदेश मंतरी जैशंकर कैंदे दिखेगे अफगान लोकां दे नाल पारदे इतिहासिक रिष्टे ने उना कि है के ए रिष्टे विचारा ते नजरिये नू सेध दिन दे रेंगे जैशंकर संजुक्त राश्टर दी सुरख्या कॉंसल दे वेच जंग दे चंबे म पुल्क अफगानिस्तान दे मौझूदा हलात ते बोल रहे से उना ने किया के पारदा सारा त्यान इस वक्त अफगानिस्तान विच फसी अपने नागरे कांदी स्रख्यत वापसी ते लग गया हुया अफगानिस्तान दे वेच सरकारी टीवी चानल दी एंकर नू दफ्तर रहे से सरकारी मीडिया पर में दमन में दफ्तर गयी पर बद किसमती दे नागर महीं दफ्तर नहीं जान दता गया आपना आईकार भी दखाया पर महीं नू कहा गया किया लिए नौकरी नहीं कर सकती क्योंकि निजाम बदल गया है जो लोग मेरी इस गाल नो सुन रहे ने ओ मदद करन साधी जंदगी खत्रे विच है अफगानिस्तान दी इस एंकर शब नमदा ए वीडियो सोशल मीडिया ते वाइरल हो रहे है इस वीडियो दे विच ओ ए गला साफ साफ क करन दी अजादी होएगी ते बीबिया ने जडिया उस स्कूल भी जा सकन गिया ते नौकरिया भी कर सकन गिया पर ए ताजा खबर का कई स्वाल तालिबान दे बयानते खड़े कार दिया है एक होर उदास करन वाली खबर है कि अफगानिस्तान दे एक कौमी फुटबॉल खि 19 साल दा कौमी फुटबॉल खिडारी इस दी मौत अमरीकी मिल्टरी जहाज चो डिगन कारण होई है इस दी जानकारी अफगानिस्तान दी नेशनल फुटबॉल टीम बारे एक फेस्बुक पेज ने 18 अगास तनूवी सांजी केती सी फ्रांस चौवी दे मुताबिक अफगा जहाज है उस दे नाल लटक के जान दी कोशिश करदा होएगा क्योंकि जहाज जदो बंध हो गया उस दे अंदरों डिगन दा तस्वाली पैदा नहीं होंदा ते जरूर जड़े ओ लोक खंबा दे नाल लटक के जाना चोंदे सी उनना दे विच्चों ही एक नौच वान पाकिस्तानी फॉज दी हिरासत विच हो सकता है पिछले खरीब छे मीन या तो तालिबान दे सीनियर लिडरां ते लड़ाक्या ने उसनों नहीं देख्या आखरी बार अखुन्द जादा दा जड़ा जनतक ब्यान है मई मीने विच इद उल्फितर दे मौके ते सामने आया स इस अधिकारी दे दसन दे मुताबिक पारत दिल्चस्पी दे नाल इस गलते नजर पूरी तरह दे नाल रखर है कि पाकिस्तान इस मामले नू किस तरह हैंडल कर दे है पतुल्ला अखुन्द जादा नू मई 2016 विच तालिबानी मुखी नियुक्त किता गया सी साबका लीडर अक्तर मनसूर दे अमरीकी ड्रोन हमले विच मारे जानतो बाद अखुन्द जादा दी नियुक्ती होई सी उसमें तालिबानी ग्रूप वल्लों साजे कीते गे एक वीडियो दे मताबिक मनसूर दे दो परमुख डिप्टियां विच एक हैब तुल्ला नू पाकिस्तान जाए तो बिचॉनली अफगानिस्तान दे विच फेस्बुक अकाउंट्स दे लैंट्स दे सूची नू देखन ते लबन्द योगता नू हटा दता हैं लिइडिन नीवी अफगानिस्तान दे लोकान ली कुछ बदला कीते ने अफगानिस्तान यूजर्स दे connection सुन देश विच कोई किसे भी थाते नहीं देख सकदा वीरवार नू Facebook दी सुरख्या निती दे मुखी नथायल गलेचर ने वाद्दू सुरख्या उपामादा एलान किता उसने ट्वीट किता कि असी अफगानिस्तान दी लोकां दी अकाउंट्स नू तेजी नाल लॉक करन ली एक क्लिक टूल लॉच किता है तांके उना दी निजी जानकारी है निजी सुरख्या है ओ खत्रे विच ना होवे इस दरम्यान अमरीका दे एक बुलारे ने कहा है कि अमरीकी कांसलर टीम दे वलनों काबल हवाई अड़े तो 6,000 लोक कानू ले उन्डी पर के रिया पूरी कर ली गई है तो जल्दी ही उडाना पर अणगे बुलारे नेट प्राइस ने कहा है कि अमरीकी अधिकार यानू काबल हवाई अड़े नेड़े पीड़ पाड़ बारे जानकारी है जिते 2200 अमरीकी फोजी तैनात ने ताजा जानकारी तहत पिछले चौवीक अंट्यान दे विच सीस तारा अंदे बारा जहाँ जने उडान परी जिदे विच 2000 वद यातरी सुरक्ख्यत अमरीका वापस पहुंच गए ने